महाराष्ट्र कांदा उत्पादक संगठन के बाद राज्य के एक और किसान यूनियन ने पंजाब हरियाणा के किसान आंदोलन को समर्थन दिया है। साथ ही दूध को न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP के दायरे में लाने की मांग की है। इस मांग को लेकर महाराष्ट्र के दूध उत्पादक किसान करीब पाँच साल से सरकार से लड़ाई लड़ रहे हैं। हर साल वो सरकार से अपना विरोध दर्ज करवाने के लिए एक दो बार सड़कों पर जतरते हैं और दूध बहाते हैं। अखिल भारतीय किसान सभा के वरिष्ठ नेता डॉ. अजीत नवले ने कहा कि दूध को MSP के दायरे में लाए बिना पशुपालन घाटे का सौदा रहेगा, क्योंकि अभी तो पशुपालकों की मेहनत का फल डेयरी वालों को मिल रहा है, किसानों को सिर्फ नुकसान हो रहा है। डे नवले ने कहा कि महाराष्ट्र में रोजाना एक करोड़ तीस लाख लीटर दूध का उत्पादन होता है। ज्यादातर दूध की आपूर्ति निजी क्षेत्र को की जाती है। राज्य के पशुपालक बहत्तर परसेंट दूध निजी क्षेत्र की डेयरी को बेचते हैं, बाकी कोऑपरेटिव सेक्टर को जाता है। वर्तमान में MSP न होने के कारण ये दोनों ही सेक्टर दूध का प्राथमिक उत्पादकों का शोषण कर रहे हैं। इसलिए हम चाहते हैं कि लागत के अनुसार दूध की MSP तय हो। डे नवले का कहना है कि पंजाब हरियाणा में हो रहे किसान आंदोलन को इसलिए हमारा समर्थन है क्योंकि उनकी मांगें पूरे देश के लिए है, कॉमन मांग है। जैसे उन्होंने पूरे देश के किसानों के लिए सभी फसलों की MSP पर खरीद गारंटी का कानून बनाने और स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट के अनुसार फसलों के भाव तय करने की मांग की है। इसमें सभी किसानों का हित शामिल है। यही नहीं, किसानों और मजदूरों की कर्जमुक्ति की मांग भी सारे किसान संगठन करते हैं, इसलिए हमारा इस आंदोलन को समर्थन है। MSP की गारंटी मिलेगी तो पूरे देश के किसानों का भला होगा। Bureau report, Market Times TV.